तो हेलो व्यूअर्स, मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं आज का एक नया फ्रेश वीडियो जिसमें हम बताने वाले हैं आपको एक Realme के हैंडसेट को आप कैसे अनलॉक करेंगे, जानेंगे इस वीडियो में। यदि आपका भी फ़ोन जो कि Realme का है और वो लॉक हो गया है और किसी कारण से आपका लॉक होने के बाद आप उसे अनलॉक नहीं कर पा रहे हैं, तो आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा उसी एक ट्रिक के बारे में जिसमें आप अपने Realme के फ़ोन को बड़े आराम से कुछ ही सेकंडों में अनलॉक कर पाएंगे, सिर्फ मेरे द्वारा बताए गए एक सिंपल से ट्रिक से। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा तो आप अपने फ़ोन को अनलॉक कर पाएंगे। यदि आप इस वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं, स्किप करके देखते हैं, तो थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है आपको, शायद इस वीडियो को दोबारा तिबारा देखना पड़े। तो एक ही बार में इस वीडियो को पूरा देखिएगा तो आप वो ट्रिक सीख जाएंगे। और इसी तरह की बेहतरीन ट्रिक्स को आपको यदि आप मोबाइल के मास्टर बनना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो पे, सॉरी इस चैनल पे मैं बहुत सारे मोबाइल के लिए नए नए ट्रिक लेके आता रहता हूँ, तो जिसे आप सीखने और देखने के बाद आप भी एक मोबाइल के मास्टर बन सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को बिना देर किए शुरू करते हैं। जैसे कि आप जान रहे हैं, मेरे पास एक ये Realme का हैंडसेट है जो कि फ़िलहाल है Realme का सी थ्री। जैसे कि आप यहाँ डब्बा भी देख रहे हैं। यदि आपके पास Realme का सी थ्री के अलावा कोई सा भी हैंडसेट है, चाहे वो Realme का सी टू हो, Realme का फाइव हो, सिक्स हो, सिक्स प्रो हो, जो कि नया वाला अभी लॉन्च हुआ Realme सेवन या सेवन प्रो, इस it means कि आपके पास Realme का कोई भी हैंडसेट है, आप सिर्फ एक ट्रिक से उसे अनलॉक कर पाएंगे, जैसे जो कि मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ। तो सिंपल सी बात है, आप यहाँ देख रहे हैं अभी रात के बारह बारह बजे से ऊपर बज गए हैं, मतलब साढ़े बारह बज गए हैं, और मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए क्योंकि ये एक कस्टमर का फ़ोन है और जो कि उसका पासवर्ड लग गया है, तो मैंने ये मोबाइल रख लिया था कि ताकि मैं आपको भी ये इसे अनलॉक करके दिखा सकूँ और आप भी अपने फ़ोन को अनलॉक कर पाएँ इसे सीखने के बाद। तो फिलहाल आपको करना क्या है ना कि आपके Realme के फ़ोन में जो कि कोई सा भी है, ये मैटर नहीं करता कि मेरे पास Realme का सी थ्री है या आपके पास Realme का कोई भी हैंडसेट है, तो आप ये ट्रिक को देखिए, आप उसे अनलॉक कर पाएंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये मेरे पास जो Realme का सी थ्री हैंडसेट है, इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है। यदि होता तब भी कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इसमें कोई सा भी लॉक लगा हो सब आपका टूट जाएगा। फिलहाल तो बहुत सारे लोगों का पिन पैटर्न पासवर्ड जो कि ये लॉक है, यही उनका ख़राब हो जाता है। और यहाँ पे लोग करते क्या ना, सबसे पहला गलती कि जब उसे वो पासवर्ड भूल जाते हैं तो इसमें नया नया पासवर्ड वो लगाते रहते हैं और उसे कोशिश करते हैं कि वो खुल जाए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। और जितनी बार आप यहाँ गलत पासवर्ड लगाएंगे, ये आपका और ज़्यादा परमानेंटली लॉक होता जाएगा, जिसके बाद आपको सर्विस सेंटर जाना है और सर्विस सेंटर वाले आपसे आराम से पाँच सौ रुपये से लेकर के दो हज़ार रुपये आपसे चार्ज कर देंगे। तो इस चीज़ से बचिए, ये गलती आप ना करिए। जो मैं बताऊँ उसे आप फॉलो कीजिए, आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। अब करना क्या है, सिंपल सी बात है, मैं आपको बता रहा हूँ। सब जैसे आप अपने फ़ोन को ऑन करेंगे, आपका ये डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा। अब इसे एक बार आप ऊपर की तरफ करेंगे तो आपसे पिन पैटर्न पासवर्ड मांगा जाएगा। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ आप नीचे देख रहे हैं लिखा इमरजेंसी कॉल, इसे आप दबाएंगे।
तो जैसे ही मैं यहाँ दबाऊँगा ना, आपका यहाँ पे इमरजेंसी कॉल्स वाला ऑप्शन आपका ओपन हो जाता है, जहाँ पे आप बड़े आराम से पुलिस को, फायर ब्रिगेड को, एंबुलेंस को फ़ोन कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे आप आपका फ़ोन यदि खुद प्रॉब्लम में हो तो भी आप उसे ठीक कर सकते हैं। कैसे, आपको मैं यहाँ बताने वाला हूँ। सिंपल से आपको यहाँ पे एक कोड डालना है जो कि मास्टर, मास्टर की होता है, जिसके द्वारा सर्विस सेंटर वाले भी फ़ोन को खोलते हैं। आपको यहाँ पे दबाना क्या है भाई, तो सिंपल से आपको यहाँ पे एक कोड दबाना, वो कोड है, ध्यान से देखिएगा, star hash eight double nine hash. अभी मैंने हैश दबाया नहीं है, इसलिए नहीं दबाया क्योंकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकें और बाद में इसे दबा, इसे टाइप करने के बाद सिर्फ आपको हैश दबाना बाकी रह जाएगा। मैं इसे रिपीट कर देता हूँ, star hash eight double nine hash. जैसे ही हम हैश दबाते हैं आपका इंजीनियर मोड ऑन हो जाता है, यानी कि आपका इंजीनियर मोड एक्टिव हो जाता है और इसी के द्वारा आप अपने फ़ोन में कोई सा भी बदलाव कर सकते हैं। सिर्फ फ़ोन को अनलॉक करने के अलावा आप इंजीनियर मोड के थ्रू अपने फ़ोन में बहुत सारे काम कर सकते हैं। यदि आप भी एक मोबाइल के मास्टर बनना चाहते हैं और इस इंजीनियर मोड के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिए। यदि मेरे पास टोटल सौ कमेंट आ जाते हैं और लगभग पाँच हज़ार लाइक, तो मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जो कि बहुत कम लोग जानते हैं और जो कि सर्विस सेंटर वाले इस्तेमाल करते हैं। ये बहुत कॉन्फिडेंशियल चीज़ होता है, ये सबको बताने के लिए नहीं होता, नहीं तो, नहीं तो यदि सब जान जाएंगे तो कोई सर्विस सेंटर नहीं जाएगा सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग। तो फिलहाल मैं इस ऑप्शन को खोल दिया है और अभी यहाँ बात करेंगे सीधे अनलॉकिंग के बारे में। आपको कहीं नहीं दबाना है, सीधे आपको यहाँ खोजना है कि यहाँ आपका मैनुअल टेस्ट किधर है। अब ये आप देख रहे होंगे कि मैनुअल टेस्ट यहाँ नंबर फोर पे है, आपके फ़ोन में भी ये नंबर फोर पे ही आएगा, तो इसे आप क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही मैं इसे क्लिक करता हूँ आपका और भी ज़्यादा ऑप्शन आने लगता है, नया नया पेज खुल जाएगा। अब इस पेज पे आपको करना क्या है कि आपको सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पे जाना है। बस आपको करना क्या है कि इसे राइट स्वैप करना है और लास्ट वाला जो ऑप्शन है आपका अदर का ऑप्शन, वहाँ आपको पहुँच जाना है, जैसे कि मैं पहुँच गया। अब इस अदर वाले ऑप्शन में आपको ना टोटल पांच ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, पर यहाँ काम का सिर्फ दो ऑप्शन है जब आपको फ़ोन अनलॉक करना हो। आपको यहाँ पे सबसे पहले देखना है की स्टेटस और दूसरा है डाटाबेस वर्जन। यहाँ पे एक पॉइंट वाली बात है कि आप इसे ध्यान से देखिए, इसका यदि डाटाबेस वर्जन जो आप लिखा हुआ देख रहे हैं, यदि आपके फ़ोन में भी सेम यही डाटाबेस वर्जन है तब तो आप बड़े आराम से इसे खोल लेंगे। और यदि ये डाटाबेस वर्जन आपका अलग है, इससे डिफरेंट है, तो आपको जल्दी से करना क्या है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए एक कमेंट बताना है जिसमें आपका मॉडल नंबर और ये डाटाबेस वर्जन आपको लिख, लिखना है, ताकि मैं आपको बिना देर किए आपको रिप्लाई दे दूं। लेकिन रिप्लाई देने के पहले दोस्तों एक बात बताना ज़रूरी है, यदि आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तभी मैं आपको रिप्लाई दूंगा, क्योंकि जब मैं फ्री की वीडियो बना रहा हूँ, आप फ्री में सीख भी रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करने में आपका पैसा लगेगा नहीं। तो आप यदि चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको मेरा रिप्लाई मिल जाएगा, वरना आपको हो सकता है मैं रिप्लाई नहीं दूँ या हो सकता है कि मैं कुछ देर के बाद दूँ। तो चलिए ये मान के चलेंगे कि आपने चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो अब, अब आगे करना क्या है, तो मेरे बताए हुए कमेंट से जब आपका डाटाबेस वर्जन यही सेम आ जाएगा तो अब आपको करना क्या है कि इस पर आपको तीन बार क्लिक करना है ओनली, वन टू थ्री। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा आपका अनलॉकिंग मोड आपका एक्टिव हो जाता है। अब जब आपका अनलॉकिंग मोड एक्टिव हो गया है डेवलपर ऑप्शन के थ्रू, तो आपको सिर्फ यहाँ दबाना है की स्टेटस। तो चलिए इसे दबाते हैं। अब जैसे ही मैंने इसे दबाया ना, आपका सारा लॉक आपका हट गया। जितना भी आपका पिन पैटर्न पासवर्ड था जो कि नहीं खुल रहा था आपसे, वो सारा यहाँ पे पास हो गया, सारा अनलॉक हो गया है। बस यहाँ दो को छोड़ के, जो कि लिखा है वाइड वन एल वन की और दो और दूसरा है एच डी सी पी की। यहाँ दोनों दिखा रहे हैं नॉट सपोर्ट, क्योंकि इन दोनों का मतलब होता है बैक साइड का फिंगरप्रिंट, नहीं तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट। इसमें ये दोनों ही सेंसर मौजूद नहीं है, इसलिए यहाँ पे वो पास नहीं है, बाकी सारे आपके पास हैं। तो इसका मतलब आपके फ़ोन का लॉक टूट गया है। अब आपको करना क्या है, बैक जाना है। और दोस्तों मैंने आपको बताया था ना कि हमारा जैसे ही हमारा फ़ोन को हम बैक जाएंगे, अब हमारा फ़ोन का जो लॉक है वो हट जाएगा। हम सीधे अपने होम स्क्रीन पर चले आए हैं, जैसा कि मैंने आपको लाइव करके दिखाया। अब बात करते हैं यदि मेरा कोई डाटा लॉस हुआ कि नहीं, तो नहीं, हमारा कोई भी डाटा लॉस नहीं हुआ, क्योंकि सारे मेरे ऐप्स मौजूद हैं। इसका मतलब मेरे फ़ोन, फ़ोन में फ़ोटोज़, वीडियोज़, ऐप्स, डॉक्यूमेंट सारे मौजूद हैं। तो आप भी इस ट्रिक का इस्तेमाल करके अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। यदि कोई प्रॉब्लम है तो मुझे अभी के अभी कमेंट कीजिए और मैं आपको बिना देर किए कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा, ताकि आप भी अपने फ़ोन को अनलॉक कर सकें। तो कैसा लगा ये वीडियो मुझे कमेंट करके बताइए, और यदि आपकी कोई क्वेरीज है तो पक्का मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको तुरंत उसका रिप्लाई दे दूंगा। तो इसी तरह की वीडियोज़ को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे नेक्स्ट नए वीडियो में, तो देखते रहिए रिव्यू Revealed.